गुड मॉर्निंग बच्चों। अब तक आपने दो, तीन, चार अक्षर वाले शब्दों को लिखना सीखा था। आज हम आपको आ की मात्रा सिखाएंगे। आ की मात्रा कैसे लगती है देखिए, ये लाइन जो लगाते हैं शब्द के आगे वो आ की मात्रा होती है। अब हमें क्या करना है, का से लेकर ज्ञा पर आ की मात्रा लगानी है। ठीक है, देखिए ये का कबूतर, इस पे लगाई आ की मात्रा। का जोर से बोलेंगे, और ये खा, और ये गा, आ की मात्रा लग रही है ना, घा, ये अणा। ठीक है, फिर क्या आता है, च। चा पर लगाई हमने आ की मात्रा, चा, छा, आ की मात्रा लगाते जा रहे हैं, जा, और ये झा। यहाँ खाली, यहाँ खाली पर आ की मात्रा नहीं लगती है, इसलिए हम यहाँ क्या लगाएंगे, क्रॉस लगा देंगे। ठीक है, इसके बाद ट, टा पर लगाई आ की मात्रा टा, और ये ठ, ठा पर लगाई आ की मात्रा ठा, और ये ड, ये बन गया डा, और ये ढ, और ये हो गया ढा, अड़ा। ठीक है, फिर त, ता पर आ की मात्रा ता, और थ, था पर आ की मात्रा था, द, दा पर आ की मात्रा दा, ध, धा पर आ की मात्रा धा, ये न, ना पर आ की मात्रा ना, ये प, पा पर आ की मात्रा पा, और ये फ, फा पर आ की मात्रा फा, फिर ब, बा पर आ की मात्रा बा, ये भ, और भा पर आ की मात्रा भा, म, मा पर लगाई आ की मात्रा मा, ये य, या पर आ की मात्रा या, ये र, रा पर आ की मात्रा रा, ल, ला पर आ की मात्रा ला। ये व, वा पर आ की मात्रा वा। ये श, श शा पर आ की मात्रा शा। फिर शा षटकोण आ की मात्रा, शा षटकोण पर आ की मात्रा शा। और ये स, सा पर आ की मात्रा सा। और ये हा, हा पर आ की मात्रा हा। शा क्षत्रिय, इस पर आ की मात्रा शा। और ये त्रा त्रिशूल, आ की मात्रा त्रा। और ये आपका ज्ञ से ज्ञानी, आ की मात्रा ज्ञा। ये क्या लगाया हमने सब पे? आ की मात्रा लगाई। जोर से बोलते हैं का, खा, गा, घा, ड़ा। इसी तरह से आपको बोल बोल के आ की मात्रा लिखोगे तब आपको समझ में आएगा। ठीक है, ऐसे ही आपको अपना ये होमवर्क करना है। का से ज्ञा पर आ की मात्रा लगानी है। पहले का खा गा लिखते जाएंगे और आ की मात्रा लगाते जाएंगे और बोल बोल कर लिखेंगे। जो बच्चे बोल कर लिखेंगे उनको मात्रा बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगी। ठीक है, thank you.